Nalco के नतीजे आए हैं। नतीजे on the face of it अच्छे लग रहे हैं, जहां पे हम कंपनी के मार्जिन्स देखें तो 8.9% से बढ़ के अब 12.3% पे आते हुए दिखे हैं और साथ ही साथ कंपनी की जो आय है वो भी साल दर साल तो करीब अच्छे आ, साल दर साल एक बढ़त ज़रूर देखने को मिली है। ग्यारह सौ नब्बे करोड़ के आसपास ये आंकड़ा रहा है। वहीं इबिटदा में भी इजाफा हुआ है, पर जो मार्केट उम्मीदें कर रहा था शायद उसके मुकाबले जो है यहाँ पे कमज़ोरी देखने को मिली है। मार्केट की उम्मीदें थोड़ी ज़्यादा थी Nalco के नतीजों से। और वैशाली, एक बार क्विकली आपसे चार्ट चेक लेंगे। देखिए, कुछ कुछ होप ज़रूर दे रहा था Nalco के 100 का लेवल फिर से एक बार इस पर्टिकुलर काउंटर में हम आते हुए देखेंगे, बट फिर से वो पूरा मोमेंटम फिजल आउट हो रहा है। अब कौन से लेवल्स हैं जिसको ध्यान में रखना चाहिए?
I would say really actually, um, एक रैली तो थोड़ी uh, शुरू हुई थी 89 लेवल से और 94 पे रेजिस्टेंस था। So I would still maintain के Nalco में मुझे कुछ इतनी वीकनेस uh, नहीं दिख रही है, बट 89 88 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहना चाहिए और एक बार ये स्टॉक अगर 96 के ऊपर सस्टेन करता है तो I think it's ready for a good up move. तो फिलहाल वेट एंड वॉच, 88 के पास एक अटेम्प्ट कर सकते हैं खरीदने के लिए।
के आसपास आप खरीदारी की कोशिश करें, वो एंट्री पॉइंट बेहतर लग रहा है वैशाली जी को। चलिए कुछ ब्रॉडर मार्केट में कुछ stocks देखते हैं जहां पर काफ़ी अच्छी तेजी दिख रही है। एजीज लॉजिस्टिक साढ़े छः परसेंट ऊपर है, शोभा में काफ़ी अच्छी तेजी, यहाँ भी छः परसेंट ऊपर है। राहुल जी, इन दोनों काउंटर पर राय दीजिए, क्या कुछ पसंद आ रहा है यहाँ?
देखिए, एजीज लॉजिस्टिक की अगर बात करें तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है अच्छी खासी बढ़त छः साढ़े छः परसेंट की बनी है। स्टॉक ने एक बहुत ही मेजर डिक्लाइन फेस किया था और करीबन अगस्त महीने से हम देखते आ रहे थे कि continuous lower top lower bottom के फॉर्मेशन देखने को मिल रहे थे। अभी हाल फिलहाल में ही इसने एक सपोर्ट लिया है करीबन दो सौ पिचासी रुपए के आसपास और वहां से एक कहीं ना कहीं एक अच्छा मोमेंटम ऑन the upside आज बनते हुए हमें दिखा है। मेरा मानना है कि हमें थोड़ा सा और इसको वेट एंड वॉच लिस्ट में रखना होगा। जब तक ये स्टॉक 325 के लेवल्स को क्रॉस नहीं करता, मुझे लगता है कहीं ना कहीं प्रेशर इसमें बन सकता है। तो 325 के लेवल्स का आप वेट करें, अगर वहां सस्टेन करता है और वहां क्लोजिंग मिलती है अबव 325 तो एक अच्छा साबित हो सकता है। और मुझे लगता है कि यहाँ अगर 325 के लेवल क्रॉस हुए इसके अंदर तो करीबन 360 रुपए तक की ये चाल दिखा सकता है। तो एजिस लॉजिस्टिक में वेट एंड वॉच की सलाह रहेगी।
ओके, तो एजिस लॉजिस्टिक्स को लेकर ये राय।